चलो बच्चे, इस कहानी से हम लोग शुरू करेंगे। और शर्लक होम्स की कहानी है और शर्लक होम्स के राइटर है आर्थर कानन डॉयल, ठीक है, आर्थर कानन डॉयल उनका नाम हो। इसकी पीडीएफ हम आज आपके साथ शेयर कर लेंगे, तो आप उस पर उसको पढ़िएगा, ठीक है। अब देखोगे आज तो होमवर्क बनाओगे नहीं, लेकिन आज हम थोड़ा आपको क्या है रफ इंट्रो दे देते हैं कि ग्रामर हम लोग कैसे पढ़ेंगे, ठीक है। ये आई लिखा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, जैसे ये शब्द पे हम आएंगे तो बोलेंगे ये फ्रेजल वर्ब है, तो कुछ ऐसे शब्द है जो हम इस्तेमाल करेंगे वो धीरे धीरे समझ लेना है। तो वो दो शब्द है फ्रेज और ईडियम, ये शब्द हम बार बार प्रयोग करेंगे तो आपको पता होना चाहिए कि फ्रेज क्या होता है, ईडियम क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहले एलिमेंट्स ऑफ ग्रामर जब आप पढ़ेंगे तो हम आपको ये सारी चीज़ें समझाएंगे। तो अभी क्या है कि रीडिंग की class हम सेपरेट लेते हैं, लेकिन जब तक डेमो चल रहा है, दो चार दिन पाँच दिन, ऐसे तो तीन दिन का इस बार डेमो रखेंगे, तब तक ये क्लासेस दोनों हम लोग एक साथ करते हैं ताकि आपको अलग अलग वीडियो को ढूंढना ना पड़े। फिर ग्रामर की class हमारी प्राइवेट हो जाएगी, सिर्फ हम लोग देख पाएंगे और रीडिंग सबके लिए रहती है। तो एक तो हम लोग पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ते ही हैं बच्चा, मतलब अंग्रेजी में जितने भी शब्द है ना अंग्रेजी भाषा में, आज हम आपको जब ग्रामर पढ़ाएंगे तो ये बात हम आपको बताएंगे, वो तो आप पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे। तो हम बोलेंगे कि ये नाउन है, प्रोनाउन है, इस तरह से बोलेंगे। किसी भी शब्द को जब पढ़ाएंगे तो बताएंगे ये नाउन है, ये प्रोनाउन, ये सारा बताएंगे, तो सारा पार्ट्स ऑफ स्पीच हो गया। उसके अलावा कभी कभी हम बोलेंगे कि यह फ्रेज है या फिर ये इडियम है, ये दो शब्द हम बार बार क्या करेंगे, प्रयोग करेंगे, ठीक है। फ्रेज और इडियम क्या होता है ये समझ लेते हैं। तो देखो बच्चा, ये सारे जो है ना ये शब्द होते हैं, ये क्या होते हैं, शब्द। शब्द कहने का मतलब एक समूह होगा अक्षर का, ठीक है। जैसे रन, ये एक शब्द है, अवे ये एक शब्द है। लेकिन फ्रेज और इडियम जो होते हैं ये शब्दों का समूह होते हैं, कम से कम दो शब्द होंगे इसमें, कम से कम कितने शब्द होंगे, दो, तीन भी हो सकते, चार भी हो सकते, लेकिन कम से कम दो होगा। तो जब भी हम फ्रेज या इडियम बोलेंगे इसका मतलब ये शब्द नहीं बल्कि शब्दों का क्या है, समूह है, ठीक है। लेकिन देखो क्या है कि ये जो शब्द होते हैं, फ्रेज कब बोलेंगे, इडियम कब बोलेंगे, ये बात आती है कि भाई सर ऐसा कर सकते हैं क्या कि my friend को फ्रेज बोल दे, ये भी तो हो सकता है, तुम्हारे मन में एक प्रश्न उठेगा ना कि सर माई एक शब्द है, फ्रेंड एक शब्द है, दोनों दो शब्द हो गए, तो my friend को फ्रेज बोल सकते हैं या नहीं बोल सकते, एक मन में प्रश्न उठता है। तो नहीं, फ्रेज या फिर इडियम तब हम कहते हैं जब इन दो शब्दों का जो अर्थ होता है वो मूल से क्या हो जाए, अलग हो जाए, मूल से क्या हो जाए, अलग, ठीक है। जैसे कॉल का मतलब होता है पुकारना और अपॉन का मतलब होता है के ऊपर, लेकिन कॉल अपॉन का मतलब होता है किसी से मिलना। कॉल अपॉन का क्या मतलब होता है, किसी से मिलना, मीट। तो इसका अर्थ बिल्कुल ही बदल गया, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, फ्रेज।
लेकिन हम फ्रेज ना बोल करके अगर हम बोल देते हैं फ्रेजल वर्ब है, क्या बोल देते हैं? फ्रेजल वर्ब है। तो बोलोगे सर ये क्या कर रहे हो आप? तो बोले परेशान मत हो, ये है तो फ्रेज, लेकिन इसका भी तो समाज में कोई योगदान होगा। तो ये वर्ब का काम कर रहा है, है दो शब्दों का समूह, लेकिन वाक्य में किसका काम कर रहा है? वर्ब का काम कर रहा है। इसको हमने क्या बोल दिया? फ्रेजल वर्ब। लेकिन ये हम बाद में भी पढ़ाएंगे, बट अगर हम बोले तो आपको पता होना चाहिए कि फ्रेज और इडियम कहने का मतलब शब्द ना होकर के शब्दों का क्या है? समूह है, दो या दो से अधिक शब्दों का समूह है, ठीक है। जब रीडिंग करते हैं तो हमारा जो प्राइमरी फोकस होता है वो होता है कंप्रीहेंशन पे। रीडिंग जब करेंगे तो सबसे पहला फोकस किस पे रहेगा? कंप्रीहेंशन। कंप्रीहेंशन कहने का मतलब जो कहा गया है वही समझना है। देखो क्योंकि बच्चा शब्द शब्द समझना आ जाओ और वाक्य समझना, दोनों में आ जाओ, आ जाओ बाबू। <clears throat> शब्द और वाक्य में बहुत फर्क होता है, समझोगे। कई बार हमारे पास क्या होता है कि शब्द पता होते हैं, लेकिन उन शब्दों को जब वाक्य में डाला जाता है तो हम सही अर्थ नहीं निकाल पाते हैं, ठीक है। तो इसमें आपको क्या होगा कि तीन समस्याएं आएंगी, ठीक है। जब आप रीडिंग करेंगे तो कितनी प्रॉब्लम्स आप फेस करेंगे? तीन, ठीक है। पहला जो है कि मान लीजिए शब्द की ही मीनिंग नहीं आती हमें। पहली प्रॉब्लम तो ये हो सकती है कि हमको क्या है, शब्द की ही मीनिंग नहीं आती है, ठीक है। तो रीडिंग में जो तीन प्रॉब्लम्स आप फेस करेंगे हम बता देते हैं, और उनको कैसे कैसे दूर करेंगे वो हम देखेंगे। तो पहली प्रॉब्लम होगी वर्ड मीनिंग, कि सर ये शब्द की मीनिंग ही हमें नहीं पता है, ठीक है। तब क्या कर सकते हैं भाई, इसमें तो कुछ नहीं कर सकते हैं। दूसरा होता है कि भाई कंटेक्चुअल मीनिंग नहीं पता है हमें। दोनों में फर्क है, ये भी हम समझाएंगे कि हमें क्या नहीं पता है, कंटेक्चुअल मीनिंग नहीं पता है। और तीसरा जो प्रॉब्लम आता है वो प्रॉब्लम आती है कि हमें सब्जेक्ट के बारे में नहीं पता है। किसके बारे में नहीं पता है? सब्जेक्ट के बारे में नहीं पता है, ठीक है। तो अब समझते हैं कि तीनों की मीनिंग क्या होती है। वर्ड मीनिंग तो हो गया सीधा कि शब्द है, शब्द का अर्थ हमें नहीं पता कि इस शब्द को कहते क्या है या इसका अर्थ क्या निकलता है। लेकिन इससे भी बड़ी समस्या हमारे सामने ये आएगी, जो शब्द आपको आता है वो ज्यादा परेशान करेगा, जो नहीं आता है वो तो कम परेशान करेगा, लेकिन जो आता है वो ज्यादा परेशान करेगा। बताओ क्यों? नहीं, जो शब्द आपको आता है वो ज्यादा परेशान करेंगे, जो नहीं आता वो कम परेशान करेंगे। हाँ, गलत हो जाएगा, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, जब हम लोग याद करते हैं ना तो किसी शब्द का एक पॉपुलर मीनिंग पकड़ते हैं। कौन सा मीनिंग पकड़ते हैं? पॉपुलर, ठीक है। जैसे अगर हम आपसे पूछें, एक शब्द हम रखते हैं कि बताओ बच्चा इस शब्द की मीनिंग कितने लोगों को पता है, ऐसा तभी हम पढ़ाएंगे तो फिर हम इस बात में डिस्कस करेंगे, बट आज हम रीडिंग और ग्रामर दोनों एक ही साथ लेकर के चल रहे हैं।
मुंह ही कहते हैं, मुख ही कहते हैं, उसके लिए शब्द मुख ही है, दूसरा कोई शब्द है नहीं। तो ये शब्द अगर हम लिख दे तो आप ना कोई नहीं कहेगा, बोले हाँ सर ये तो हमको पता है, हाँ तो कहोगे, ठीक है, वाक्य में यूज हो गया। अब जो मीनिंग पता वो डाल रहे निकल ही नहीं रहा अर्थ। क्यों नहीं निकल रहा है? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि वहां पे वो फिट नहीं हो रहा, उसकी कुछ और मीनिंग चाहिए थी। तो हम लोग सारी पॉसिबल मीनिंग नहीं याद करके एक पॉपुलर मीनिंग याद करते हैं, ठीक है। तो उसमें दिक्कत, तो जैसे माउथ नाउन हमें पता है, माउथ नाउन की मीनिंग होती है मुख, ओरिजिन ऑफ समथिंग, बहुत होगा तो याद होगा किसी चीज का उद्भव, उद्गम, शुरुआत जहां से होती है उसको माउथ कहेंगे। इसके अलावा तो दूसरी कोई मीनिंग नहीं कहेंगे। लेकिन माउथ वर्ब होता है, वर्ब की मीनिंग क्या होती है? बोलने के लिए मुंह हिलाना लेकिन आवाज ना निकलना, ठीक है। छोटा बच्चा देखो कि नहीं देखो, हरामखोर बच्चा एकदम, इसको मार रहे हो लेकिन वो एकदम संभल नहीं रहा है, वो गाली दिया उसने छोटे हुए, क्या गाली दे रहा है, मारो, इस तरह से वो मुंह बना रहा है, कुछ बोल नहीं रहा है लेकिन वो अपने मन की भड़ास निकाल रहा है। देखो ना ऐसा बच्चा है कि नहीं परिवार में, एक आध को होता ही होता है। तो वह जो कर रहा है उसको लिए शब्द क्या यूज होगा अंग्रेजी में, माउथ। अब क्या है कि आप इस शब्द के लिए डिक्शनरी में भी नहीं जाओगे क्योंकि आपको लगता है तो हमको आता है, और वाक्य का अर्थ भी नहीं निकलेगा कि क्या है क्या रहा है, तो पता ही नहीं चल रहा है। तो अब यहाँ पे क्या है ना कि हमें ज्यादा परेशान कौन करेंगे, वो साधारण शब्द जो हमारे हिसाब से हमें आते हैं। मतलब आपको लगता है कि ये शब्द तो हमको क्या है, आता है। तो पहले तो ये पता होना चाहिए कि माउथ नाउन और वर्ब दोनों है। नाउन वाला तो पता है, वही एक तो शरीर का अंग हो गया, और दूसरा किसी चीज की का जो ओरिजिन होता है उसको कहेंगे पार्ट ऑफ फेस पहला, और दूसरा हो जाएगा द एंट्रेंस और ओपनिंग ऑफ समथिंग, उसको कह देंगे। लेकिन वर्ब वाला नहीं पता है, क्या नहीं पता हमें, वर्ब वाली मीनिंग हमें पता नहीं होगी इसका। तो वर्ब की मीनिंग में है your lips as if you were to move your lips as if you were saying something but without making sound. अपने होठों को हिलाना है जैसे कुछ बोल रहे हैं लेकिन बोलना, आवाज नहीं निकलनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दिक्कत हो जाएगी, तो फिट नहीं होगा। तो रीडिंग से क्या होता है कि हमें धीरे धीरे पता चलता है कि यह शब्द अगर बार बार इस्तेमाल होता है तो इसकी कौन सी वाली मीनिंग ज़्यादा इस्तेमाल होती है, वो पता चल जाता है, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम फेस करोगे आप लोग। दूसरा था कंटेक्चुअल मीनिंग। कंटेक्चुअल मीनिंग का मतलब है कि एक शब्द के पांच अर्थ हमें पता है, कौन सा वाला यहाँ पे फिट होगा।
कौन सा वाला यहाँ पे फिट होगा। और तीसरा सब्जेक्ट, शब्द की मीनिंग भी पता है लेकिन जिस विषय के बारे में वहां बातचीत हो रही है वो विषय ही हमें नहीं पता है, ठीक है। जैसे बाल बार बार बोल रहा है आयल, हम कहीं हवाई जहाज में बैठे नहीं है, कभी हम ट्रेन में बैठे नहीं तो हमको आयल समझ में ही नहीं आ रहा है। आयल का मीनिंग हम लोग गली पढ़ रहे हुए हैं तो गायल गली गली समझ में आ रहा है, लेकिन जहाज में गली का क्या अर्थ? तो दो सीट के बीच का जो रास्ता होता है उसको गली कहेंगे, आयल कहेंगे। बस में दो सीट होती है ना, दो इधर दो इधर, बीच का रास्ता उसको क्या कहेंगे? आयल कहेंगे। और एक तरफ विंडो होती है, तो हवाई जहाज में नहीं बैठे या कब, हवाई जहाज में ज़्यादा यूज होता है, वहाँ पे खिड़की के पास बैठने के लिए बड़ा मार होता है, तो लोग देखते हैं हमें कौन सी सीट मिली है, गली वाली मिली है कि खिड़की वाली, विंडो सीट मिली है या आयल सीट मिली है। बस में इतना नहीं हम लोग दिमाग लगाते हैं, बहुत होता बोलते हैं हमरा उल्टी हुई छै, हद से हद यही ना बोलते हैं, हमरा उल्टी हुई छै, तो मतलब वो, वो हट जाएगा, आप खिड़की के पास बैठ जाओगे। इससे अधिक हम लोग वहाँ पे बॉदर नहीं करते। तो सब्जेक्ट के लिए तो हम लोग एडिटोरियल इत्यादि पढ़ेंगे ताकि अलग अलग विषय में अलग अलग शब्द जो इस्तेमाल होते हैं हमें धीरे धीरे क्या हो जाए, क्लियर हो जाए कि भाई इकोनॉमी में ये शब्द बार बार आता है, स्पोर्ट्स में ये शब्द बार बार आता है, पॉलिटिक्स में ये शब्द बार बार आता है, ये सारे शब्द साइंस में ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। और बाकी रीडिंग में धीरे धीरे समझ में आएगा। अब यहाँ पे एक जो समस्या है उस समस्या का सभी लोगों को मतलब समाधान ढूंढना होगा। ये रीडिंग प्लस ग्रामर की class है, इसलिए आपको वो दोनों ही चीज़ें समझा रहे हैं कि वर्ड मीनिंग को लेकर के देयर इज अ कॉन्सेप्ट, और वो कॉन्सेप्ट हमारा क्या हिला हुआ है आपका और हमारा सबका। मेरा पहले तक था, अब नहीं है। और वो कॉन्सेप्ट क्या है कि मीनिंग को मतलब याद कैसे किया जाए, मतलब ये नहीं कि टिकेगा कैसे, वो वाला नहीं, पढ़े कैसे, ठीक है। जैसे पानी को पीने को लेकर के अपने यहाँ कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, खड़ा होकर के पियल जाए कि बैठ के पियल जाए। जैसे तुम पानी पीना शुरू, कोई बोलते बैठ के पियो, ठीक है, तुम बैठ के पीने लगोगे तो फिर कोई आके बोलेगा कि धीरे धीरे पियो, तो हमें तुमको लगेगा कि यार मतलब मेरी जिंदगी की ये इतने साल निकल गए और हमें पानी पीना भी ढंग से नहीं आता। तो वर्ड मीनिंग कैसे पढ़े, याद हो गए नहीं हो गए तो भगवान की मर्जी है, लेकिन पढ़े कैसे, ठीक है। तो मान लो एक शब्द है, ये शब्द है, क्या इसकी मीनिंग आती है आप सभी को? पक्का कंफर्म? ठीक है, खड़ा हो बच्चा, बताओ क्या मीनिंग है। अरे तो डर क्या लो? <laughs> अच्छा बताओ, बहुत होगा तो क्या होगा कि दस सेकंड खड़ा करेंगे या एक मिनट, इसके अलावा कहाँ सुने हो कि फांसी चढ़ गया है कि भाई फलाना टीचर ने फांसी दे दी बच्चों को वर्ड मीनिंग नहीं बताने के लिए। हाँ, अब एक बात सोचो बच्चा, कहीं हमने कहा कि इसको हिंदी में ट्रांसलेट कर दो, हमने तो आपसे शब्द की मीनिंग पूछी है और आप यह मान के चल रहे हो कि भाई इसका ट्रांसलेशन हमें करना है। ट्रांसलेशन हमने मांगा आपसे? इसकी मीनिंग कितने लोगों को पता है? उसको नहीं पता, तुमको पता है? बताओ फिर तो तुम ट्रांसलेट कर रहे हो ना बच्चा। फिर एक बात समझो, ग्रुप डी की परीक्षा में मैंगो के बगल में आम लिख करके आता है क्या?
अब तो तुमने हिंदी वाले शब्द को अंग्रेजी किया और आम जो पकड़ा हमने, बैठो। तो ऑब्वियस सी बात है कि तुम जब जाओगे तो देखोगे परीक्षा में विकल्प तो हिंदी में होते नहीं है। तो ये जो मैंगो का मतलब आम जो पढ़े उसका तो एक ही काम हो सकता है कि छोटा बच्चा को बताएंगे बाबू दिस इज एप्पल, एप्पल मतलब सेब, यही ना कर सकते हो। अदर देन दैट परीक्षा में क्या करोगे, कहीं पे विकल्प हिंदी में रहते हैं। तो ये मैंगो का मतलब जो आम आपने रटा इसका इस्तेमाल कहाँ करेंगे ये बताओ हमें। ठीक है, ये हमने मेहनत की, हमें याद है, हजार दो हजार शब्द तो याद होंगे, लेकिन इनका प्रयोग हम करेंगे कहाँ। मैंगो मैन वो अलग से शब्द बनाया गया था बच्चा, बाद में टाइम्स ऑफ इंडिया में एक कार्टून छपा था ना, आम आदमी, ठीक है। तो उसके पीछे कॉन्टेक्स्ट ये था कि एक बार है ना साउथ के किसी राज्य में बड़ी भुखमरी फैली, तो लोगों ने आम की गुठलियां घिस करके खानी शुरू की, तो वहां से फिर वो मैंगो कर्नल से मैंगो मैन कहा गया। मैंगो का हिंदी का शब्द उठाया गया आम, और मैन मतलब आदमी। वो, वो बोला आम है ही नहीं, आम ये फल ही है। बट हमारा कहना है कि मैंगो मतलब आम जो पढ़ी इस्तेमाल कहाँ करेंगे, हम ये बता रहे हैं आपको। हिंदी में जो वर्ड मीनिंग हम लोग पढ़ते हैं इसको यूज कहाँ करेंगे। एक तो ये हो सकता है अपने समझने के लिए, किसी को समझाने के लिए, क्योंकि हम समझ गए, ऐसा नहीं कि तुमने आम बोला हम कंफ्यूज हो गए कि आम मतलब क्या होता है, हमको पता है वो पीला वाला फल, ठीक है, जो गर्मियों में मिलता है, बड़ा ही स्वादिष्ट होता है, उसके अंदर में एक बड़ा सा बीज होता है, वो हम समझ गए। बट हम कह रहे हैं परीक्षा के हिसाब से ये जानकारी आपके कैसे काम आएगी, हम ये नहीं समझ पा रहे कि क्या कहीं पे विकल्प होगा कि मैंगो का मतलब आम चुनना होगा, नहीं तो होगा, ठीक है। बहुत होगा तो ऐसा लिखा हुआ रहेगा अ ट्रॉपिकल फ्रूट, मैंगो की मीनिंग में क्या लिखा रहेगा, tropical fruit with yellow pulp and a single large seed, यही ना लिखा हुआ होगा, बहुत होगा तो कि एक ट्रॉपिकल फल होता है। ट्रॉपिकल तो फिर दिमाग में अगर ट्रॉपिकल कहने का मतलब, अच्छा अच्छा, कुछ मन में कुछ चल रहा होगा हमारे, फल फ्रूट लिखना चाहते थे हम, फ्रूट कुछ सोच रहे होंगे, होता है ना, देखो हाथ की लिखने की क्षमता और मन के सोचने की क्षमता दोनों में क्या होता है, फर्क होता है ना, फ्रूट हो जाएगा। तो ये ट्रॉपिकल फ्रूट है। ट्रॉपिकल हम लोग को तो पता है कि ट्रॉपिक होता है जीरो डिग्री अक्षांश को ट्रॉपिक कहते हैं, उसके ऊपर या फिर उसके नीचे जहाँ पे तापमान थोड़ा ज्यादा रहता हो, उष्ण कटिबंध जो अपना हो गया ट्रॉपिक, तो ये वहां पे उगने वाला फल है।
नहीं नहीं, कुछ भी लिख सकते बट आंसर इसी तरह से होना चाहिए, वाक्य के रूप में मीनिंग होनी चाहिए। ठीक है, तो ट्रॉपिकल कहने का मतलब क्या हो जाएगा कि भाई इस तरह की जलवायु में उगने वाला एक फल है जिसका जो गूदा होता है वो पीले रंग का होता है, उसके अंदर एक बड़ा सा बीज होता है। तो बहुत कम फल है जो इस पे खरे उतरेंगे। ऐसा कोई और फल बताओ जिसके अंदर एक बड़ा सा बीज होता है और जिसका गूदा पीले रंग का होता है। कोई तो नहीं आ रहा, तो आप समझ जाएंगे। और परीक्षा में इसी तरह से दिया रहेगा, और परीक्षा में इस तरह के प्रश्न को कहते हैं वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। क्या कहते हैं? तो ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, ये तो वर्ड मीनिंग है जिसे हम, जो हमें याद करनी चाहिए थी, बचपन से ही ऐसे रटना चाहिए थे, कोई नया टॉपिक तो है नहीं, हमें शब्दों की मीनिंग ऐसे ही पढ़नी चाहिए थी। हिंदी में पढ़ करके हमने कुछ किया नहीं, मतलब वो समझने के लिए आसान है, बट
हिंदी में ही मतलब तो हम उसको समझ सकते हैं।
नहीं नहीं कोई जरूरत नहीं, खरा हो जाए। हिंदी की मीनिंग किस भाषा में लिखते थे?
हिंदी रीडिंग करने से
हिंदी पढ़ते थे ना स्कूल में, तो हिंदी में भी शब्दार्थ लिखाया जाता था ना, कंफर्म? तो उसकी उसका शब्दार्थ किस भाषा में लिखते थे?
हिंदी में
सरल हिंदी में लिखते, ध्यान दो, बैठो। हिंदी को वहां ट्रांसलेट करते थे? नहीं। हिंदी की मीनिंग लिखते थे तो कहाँ लिखते थे? सरल हिंदी में। तो अंग्रेजी के शब्दों की मीनिंग कहाँ लिखेंगे? सरल अंग्रेजी में। वहां पे कहाँ दूसरी भाषा का वहां पे विकल्प पकड़ते थे? नहीं। तो यहाँ पे ये जो प्रॉब्लम, इस प्रॉब्लम को हम समझा देते हैं। यहाँ पे ये जो प्रॉब्लम, इसको कहते हैं सेकेंड लैंग्वेज इशू, कि इंग्लिश हमारी सेकेंड लैंग्वेज है, तो हमारा मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन हिंदी हो गया। जैसे मैथ पढ़ते हो ना, तो मैथ किस भाषा में पढ़ते हो? किसी भी भाषा में पढ़ सकते हो। अंग्रेजी में पढ़ोगे तो इंग्लिश मीडियम, हिंदी में पढ़ोगे तो हिंदी मीडियम। तो हमारे और तुम्हारे बात करने का माध्यम होगा हिंदी, लेकिन पढ़ेंगे तो वही विषय ना जो विषय चल रहा है। तो हिंदी हमारा माध्यम हो सकता है। जैसे तमिलनाडु में भाई जो लोग होते होंगे या फिर केरल में जो लोग होते होंगे, वो तो वहीं की भाषा में मैथ पढ़ते होंगे ना। तो हमारा मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन यानी अपनी बातचीत आप तक पहुंचाने का माध्यम क्या है? हिंदी। हम बोल कैसे रहे अभी आपसे? हिंदी में। वो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन है, लेकिन विषय तो अंग्रेजी है ना अपना। तो शब्दों का अर्थ कैसे रटना सही रहेगा? ऐसे ही, क्योंकि पूछेगा भी ऐसे ही। ठीक है, इससे लाभ क्या क्या है ये हम आपको धीरे धीरे बताएंगे। जैसे अगर आपने ये मीनिंग ऐसे देखी तो आपको पहले तो पता चल गया कि यह एक नाउन है और काउंटेबल नाउन है। कैसा नाउन है? क्योंकि अ से मीनिंग शुरू हुई एक। बहुत सारे ग्रामर के कॉन्सेप्ट क्लियर होते हैं। दूसरा क्या होता है कि ये यूजेबल इंफॉर्मेशन है जो आप कंपटीशन में यूज कर सकते हो। दूसरा क्या होता है, हम लोग भागते बहुत हैं। भागना समझते हो ना?
हम लोग अवॉइड करते हैं चीज़ों को कि जितने दिन टल सके, टीका लगना है, आई तबीयत ना ठीक है, अरे आई तो नहा ले लिए, आई बुखार जैसा लग रहा है, बुखार में टीका न लेवे के, ठीक है। बहुत सारे लोगों ने अवॉइड किया। आप सोच लीजिए आपको टीका लेना या नहीं लेना, अगर लेना है तो आज ले लो, और जब नहीं लेना तो फिर बहाना क्या, बोलो कि नहीं लेंगे। तो आपको अंग्रेजी पढ़नी है नहीं पढ़नी पहले ये डिसाइड कर लो। अपनी सुविधा से पढ़ेंगे ये तो नहीं हो सकता है, आपको तो वैसे ही पढ़नी पड़ेगी जो एकमात्र मेथड है दुनिया का। जैसे हमने हिंदी पढ़ी है उसी तरह से अंग्रेजी पढ़नी होगी, तरीका एक ही होता है। बट हम लोग क्या करते हैं, कन्वीनियंट रास्ता पकड़ते हैं। कौन सा रास्ता पकड़ते हैं? कन्वीनियंट। जैसे डॉक्टर क्या जानते बोलते हैं, डॉक्टर साहब सुइया की जगह सिरप है ना, बहुत सारे, तो सुइया और सिरप दोनों होता है। कई सारी बीमारियों के इंजेक्शन भी आते हैं, सिरप्स भी आते हैं, but injection direct blood flow में होता है तो हार्ट तक पहुंचेगा और हार्ट उसको शरीर के सभी अंग तक दवा को क्या करेगा, तुरंत पहुंचा देगा। सिरप है वो पेट में जाएगा, फिर उसका एब्जॉर्प्शन होगा, फिर वो ब्लड के माध्यम से फिर वो पूरे शरीर में जाएगा, थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा, यही ना होगा। तो हम लोग हमेशा कौन सा रास्ता चुनते हैं? मीठा वाला, कन्वीनियंट रास्ता हमेशा। वो सिरप में भी वो कई लोग बोल सकते हैं बहुत कड़वा है, मीठा वाला। जैसे हमारी वाइफ, ये कैसा दवा ले है, सब सफ़ेद सफ़ेद है। <laughs> तो कलर दवा कहाँ से ले भैया, जो आता है वही ना खाएंगे, तो बीमारी की दवा है। तो अब ये बात आती है क्या ये आसान है या मुश्किल है ये काम? शब्दों को ऐसे याद करना आसान है या मुश्किल है? बहुत आसान, किए नहीं है आप और हम, ठीक है, आपने कभी किया नहीं है। कितने में बैच आ रहा है बच्चा ये, कितने में मतलब, अच्छा फीस, अच्छा वो फी बता देंगे, पहले पढ़ तो लो। तो ध्यान देना, हम लोग अंग्रेजी में ही पढ़ेंगे, हम हिंदी में आपको बता देंगे, लेकिन आप जब पढ़िएगा तो एक बार अंग्रेजी में जरूर पढ़िएगा। इससे धीरे धीरे क्या है ना कि वो इन्फॉर्मेशन आप जानकारी वो आप जमा करना शुरू करेंगे, जो जानकारी सचमुच में काम आनी है। हिंदी काम ही नहीं आनी है, परीक्षा में पूछ भी नहीं करता तो कर क्या लेंगे, मान लो रट भी लिए तो यही ना कर सकते, एक दूसरे को बता सकते कि इस वाक्य की मीनिंग ये है, इसके अलावा तो कुछ नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो मतलब रीडिंग के लिए सारी चीज़ें हमें बताना जरूरी है। अब यहाँ पे बात आती है कि जब हम पढ़ेंगे तो हमें टूल्स चाहिए होते हैं बच्चा, साधन। बिना साधन के पढ़ाई हो सकती है आज के समय में या नहीं? साधन चाहिए, ठीक है। अब देखो कि साधन नहीं नहीं ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों की फी उतनी है बच्चा। अब साधन में अब देखो प्रॉब्लम क्या आती है आपके साथ और हमारे साथ, कि हम सभी ने हर चीज़ का अपना एक एक रूल बना के रखा है, ठीक है, कि भाई ये कार्य ऐसे ही करेंगे। बट आप जैसे हमारा रिजल्ट है मान लो बच्चों की, हम मतलब मान लो CGL में मेरा पांचवा रैंक था पूरे भारत में पहले अटेम्प्ट में, IBPS में मेरा सातवां रैंक था, SBI के हम टॉपर हैं, तो हमने कुछ तो सही किया होगा।
सेटिंग से तो हो नहीं सकती, सेटिंग के लिए पैसा भी तो माँ बाप किसी एक ही नौकरी के लिए दिया होगा ना। SSC वाले या बैंक किसी एक जगह पैसा दिए होंगे, हर जगह तो नहीं दिए होंगे। तो हमने जो किया है वो हमारे काम आया, हमारे बच्चों के काम आता है। तो आपको क्या करना होगा कि आपको मेथड जिस टीचर से पढ़िए, अगर आप हमसे नहीं पढ़ते किसी और से पढ़ने जाते हैं, तो वह टीचर जो बोले आपको उसको क्या करना चाहिए, अक्षरशः पालन करना चाहिए। डॉक्टर बदलने से आदमी सही होता है या दवा बदलने से? हमने दूसरे डॉक्टर से इलाज करवाना शुरू कर दिया, लेकिन दवा वही खा रहे जो पहला डॉक्टर लिखा, तो ठीक हो जाएंगे। तो आप जिस टीचर से पढ़िए आपको उसके मेथड्स को क्या करना होगा, आंख मूंद करके उतने दिन फॉलो करना पड़ेगा जितने दिन के लिए उन्होंने कहा है, तभी आप अपनी सफलता या फिर असफलता के लिए उनको क्या है उत्तरदायी मान सकते, अदरवाइज नहीं मान सकते। तो जब आप हमसे पढ़ेंगे तो हमारे हिसाब से पढ़ेंगे। तो हमारे लिए अंग्रेजी पढ़ने का जो सबसे पहला साधन आपके पास होना चाहिए वो होना चाहिए डिक्शनरी। अब बोले सर तो डिक्शनरी में तो सभी शब्द का मीनिंग है, तो आप किस काम आएंगे? ठीक है, हम तब काम आएंगे जब आप क्लास आएंगे। जब आप क्लास में नहीं है और आपके मन में कोई शंका है तो क्या वेट कीजिएगा, कल मिलेंगे सर से? साधन तो होना चाहिए। और यह साधन आपको इतना आत्मनिर्भर बनाएगा, इतना आत्मनिर्भर बनाएगा ना बच्चा कि आप सोच नहीं सकेंगे। ये टूल हम लोग बहुत कम यूज़ करते हैं, जबकि स्कूल में देखो बच्चों को डिक्शनरी खरीदवाई जाती थी, लेकिन जब हम लोग बाद में आए, जब हमें ज़रूरत लगी अंग्रेजी की, तो डिक्शनरी यूज़ करना टीचर बोलता ही नहीं है। जबकि अब जाकर के डिक्शनरी का यूज़ क्या है, ज़्यादा हमारे काम है। तो हमारे पास सबसे पहला टूल क्या होना चाहिए, डिक्शनरी होनी चाहिए। ठीक, ग्लॉसरी हो गया बच्चा। ग्लॉसरी का मतलब वही शब्द है जो यहाँ यूज हुए, तो उसको ग्लॉसरी कहते हैं। ठीक है, ग्लॉसरी अंत में रहता है, वो तो लिटरेचर की किताबों में रहता है या फिर साइंस वाइंस में कुछ मुख्य शब्दों की मीनिंग पीछे में दी, दी रहती है। डिक्शनरी में लगभग सारे शब्द रहते हैं। क्या हुआ रे बेटा, कुछ तो बोला, बता, ज्ञानवर्धक हो तो हम लोग समझेंगे, आपत्तिजनक है तो भी बता। खांसी ठीक होने वाली कोई दवा <clears throat> अगर हमें पता होती बच्चा तो हम बताते, हमारी हमारी भी खांसी हमेशा चलती है। खांसी जब भी हो ना तो ठंडा पानी पियो, गर्म कभी नहीं, ये ध्यान रखना। लोग गर्म पानी पीने कहते हैं ना, आप ठंडा पानी पी। अगर आपको गले से खांसी होती है तो, अगर छाती से खांसी हो रही है, गला पता होता है ना, गला खसखसाता है, खांसी होती है, छाती से खांसी होती है तो, तो गर्म पानी पियो, लेकिन अगर गले से होती है तो ठंडा पानी पियो, उसी वक्त क्या है आपको राहत मिलेगी, ये ध्यान रखना। ये ट्राइड एंड टेस्टेड है, हम इसके भुक्तभोगी, हम सालों भर खांसते रहते हैं। तो डिक्शनरी आपके पास होनी चाहिए, डिक्शनरी हम आपको प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि ऑनलाइन डिक्शनरी क्या होता है थोड़ा ज़्यादा यूजेबल होता है। ऑफलाइन में क्या होता है कि थोड़ा उलटने पलटने ढोने की समस्या होती है, मोबाइल तो सबकी जेब में है, तो डिक्शनरी होनी चाहिए। उसके अलावा क्या है कि बाकी रीडिंग मटेरियल है वो तो हम आपको देंगे ही, रीडिंग के लिए जो भी मटेरियल होगा वो हम आपको देंगे, और ग्रामर का भी मटेरियल हम आपको देंगे।
ठीक है, अब यहाँ पे ग्रामर के मटेरियल में थोड़ी दिक्कत आएगी। नहीं नहीं नहीं, हम प्रोवाइड करेंगे, ठीक है, हम आपको देंगे डिक्शनरी, जो हमसे हो पाएगा हम हर साधन आपको देंगे, ठीक है। टेस्ट सीरीज इत्यादि सब वो सारी चीज़ें महंगी, जो डिक्शनरी देंगे वो अट्ठाईस सौ की है, वो आप नहीं खरीदेगा इसलिए हम देंगे। जो टेस्ट सीरीज वो सात हज़ार की आप नहीं खरीदेगा, हम देंगे, ठीक। क्योंकि साधन नहीं रहने पे देखो प्रॉब्लम क्या होती है ना, टीचर के साथ दिक्कत क्या आती है समझोगे। यहाँ पे टीचर है ना, हर वो काम करता है जो उसे नहीं करना चाहिए और हर वो काम जो उसे करना चाहिए वो नहीं करता है। जैसे टीचर है तो टीचर के पास ग्रामर का नोट्स है, वो नोट्स लेकर के बहुत सारे टीचर्स क्लास में आते हैं, फिर नोट्स आपको लिखाना शुरू करते हैं। ये काम तो जीरोक्स मशीन से भी हो सकता है ना सर, जीरोक्स करा के दे दीजिए आप हमें। टीचर का काम सिर्फ क्या होना चाहिए कि जो काम ना डिक्शनरी कर पाई ना ग्रामर की किताब कर पाई, वह काम कौन करेगा, टीचर करेगा, ठीक है। तो टीचर का काम थोड़ा क्या होता है, जैसे क्वेश्चन नंबर पांच का आंसर बी होगा, वो तो आंसर में भी लिखा हुआ है, क्यों होगा ये ना हम बताएंगे। तो हम कभी आंसर नहीं मिलवाते कि फर्स्ट का ए, सेकंड का बी, थर्ड का सी, वो हम आंसर आपको दे देंगे, आप मिला लीजिए और उसके बाद आइए और जो जो गलत हुआ वो आप हमसे पूछे, हम बताएंगे क्यों होगा, तभी तो टाइम बचेगा, तभी ना सौ दिन में खत्म होगा, ठीक है। तो ग्रामर में हम लोगों के ग्रामर के खराब होने का कारण क्या, अधिकतर बच्चे बोलते हैं मेरा ग्रामर कवर है सर, लिटरेचर खराब है। नहीं, आपका ग्रामर खराब है, ठीक है, क्योंकि आप जो ग्रामर पढ़ते हैं ना, वो ग्रामर का सोर्स ही आपका खराब है, आप गलत ग्रामर पढ़ते हैं। अधिकतर बच्चे जो ग्रामर पढ़ते हैं ना वो गलत पढ़ते हैं। बोलोगे हमको कैसे पता, हम भी गलत पढ़ते थे, हमको अंतरिक्ष से पढ़ के, हम भी तो यही पढ़े। लेकिन जब हमने पढ़ाना शुरू किया तो हमने नोटिस किया कि जब हम एक्सप्लेनेशन देते थे तो उससे हम ही संतुष्ट नहीं होते थे कि भाई ये कैसे हो सकता है, तो गलत है। क्योंकि हमने रीडिंग की तो बहुत सारी जगहों पे उसकी कंट्राडिक्शंस, तो हमारा सोर्स गलत है। सोर्स किस सेंस में गलत है, क्योंकि हम लोग पढ़ते हैं English as a second language, और हमें अंग्रेजी कैसे पढ़नी चाहिए, English as a first language, ठीक है। फर्स्ट लैंग्वेज का मतलब जिनकी भाषा ही अंग्रेजी है, और सेकेंड लैंग्वेज कहने का मतलब हमारी पहले से एक भाषा थी, हमने दूसरी भाषा के रूप में अंग्रेजी सीखा, तो हमारी पहली भाषा तो हिंदी है। तो हम वो किताबें खोजते हैं जो किताबें हिंदी और अंग्रेजी का प्रयोग करके पढ़ा रही हैं, तो वहाँ पे अंग्रेजी को कैसे अप्रोच किया जाएगा, एज अ सेकेंड लैंग्वेज। लेकिन परीक्षा में तो हिंदी का कहीं जिक्र ही नहीं रहता है, यानी परीक्षा कैसे अप्रोच कर रही है एग्जाम, इंग्लिश को फर्स्ट लैंग्वेज मान के चल रही है। तो हमारा जो सोर्स होना चाहिए वो भी कैसा होना चाहिए, फर्स्ट लैंग्वेज वाला, ठीक है। तो हम ट्रांसलेशन बेस्ड अप्रोच ही गलत है, जो ट्रांसलेशन बेस्ड अप्रोच है वो क्या है, गलत है, ठीक है। हम जैसे हम एक वाक्य लिखते हैं, बताइएगा वाक्य सही है या गलत है, क्योंकि थोड़ा बहुत ग्रामर सबने पढ़ रखा है, ठीक है।
डेली डेली जो है टाइम है वो लास्ट
ना, ऐसा कुछ गलत नहीं। डेली टाइम है, आवर्स तो लिखिए बच्चा, एच आर एस।
है
नहीं, सेंस नहीं आएगा। बाकी सही है गलत है ये बताओ। ठीक है, चलो दूसरा वाक्य लिखते हैं, ये बताओ क्यों गलत है। अरे कोई बात नहीं, अपने मन में ये Doubts है, मान लो सिर्फ डाउट क्रिएट करना मेरे का। ये वाक्य किस टेंस में है?
पाँच परसेंट
तो मतलब देखो हम लोग हम लोगों ने पढ़ रखा है लेकिन मतलब कॉन्फिडेंस नहीं है, क्या है ये पास्ट सिंपल है, ठीक है, और इसके पहले के भी सारे वाक्य सही है, ठीक है। चलो एक हम वाक्य लिखते हैं, ये बताना क्या है, हैं? कहीं भी यूज कर सकते हो ये सारे, हम जब आपको पढ़ाएंगे आपको क्लियर हो जाएगा। चलो ये वाक्य सही है गलत है? नहीं, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस हमने लिखा है इसलिए बोल। अगर हम पूछें इस वाक्य में कि बारिश हो रही है या नहीं हो रही है, तो आप क्या कहेंगे? अजू, इफ आई आस्क यू कि इस वाक्य में बारिश हो रही है या नहीं हो रही है,
हो रही है हो रही हो रही है
नहीं, बारिश खत्म हो चुकी है,
हो चुकी है प्रेजेंट है।
बारिश खत्म हो चुकी है, ना बादल है ना कुछ है, बारिश खत्म, झंड एकदम, एक भी बूंद नहीं टपक रही है सड़क पे। हाँ बारिश हो रही थी, हो नहीं ना रही है, इट हैज बीन रेनिंग। तो क्या है कि कॉन्सेप्ट अपना क्या हुआ, नहीं ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस है। हाँ बारिश नहीं हो रही है, कंफर्म है, इस वाक्य के लिखने का ही तात्पर्य कि बारिश खत्म हो चुकी है। हाँ बारिश फिनिश है, खत्म। ऐसे चलो टाइम दे देते हैं बच्चा, हाँ दो घंटे लिख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब नहीं, बारिश खत्म हो चुकी, खत्म है बारिश। अब देखो दिक्कत क्या है कि अगर हम आपसे पूछें कि प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का प्रयोग कहाँ पे करते हैं तो आप क्या बताएंगे? परिभाषा बताइए प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का।
जो काम प्रेजेंट में हो
तो प्रेजेंट परफेक्ट में जाएगा, कंटिन्यूअस में क्या? अब देखो मतलब कॉन्सेप्ट अपना क्या हिला हुआ है, ठीक है, बोलो बच्चे।
जिसपे टाइम हो और
नहीं तो टाइम हम मिटा देंगे, जैसे तुम टाइम बोलोगे हम मिटा देंगे, आप बोलोगे तो मिटा देंगे टाइम, अपने को पंगा नहीं चाहिए। लेकिन हम कहते हैं बारिश खत्म है, फिनिश है, बारिश हो ही नहीं रही है इस वाक्य में। तो हम लोग जब पढ़े तो हम लोग टीचर पढ़ाया है किसी वाक्य के अंत में ता रहा है, ते रहे हैं, ती रही है, तो ये ताता थैया करेंगे कहाँ हम जा करके? अगर सीधे एक सिंपल सेंटेंस इंग्लिश में लिखा हुआ है, उसका ट्रांसलेशन तो हम तो ट्रांसलेट कर नहीं रहे, वो तो सीधे लिखा हुआ है, तो हमें तो निष्कर्ष पे पहुंचना है, या फिर अगर हमें बोलना है तो हम कब बोलेंगे ये वाक्य, ये वाक्य हम कब बोलेंगे, तो हम बता दें। नहीं नहीं, नहीं मत परेशान, मत परेशान, पढ़ाते ही नहीं मास्टर, हमको भी नहीं पढ़ाते, तुमको कैसे, कैसे पढ़ाया होगा? अरे जब तुम्हारे मास्टर को ही नहीं पढ़ाएगा तो तुमको, हम तो हम लोग तो सोर्स सेम है ना, हम कहाँ से अंतरिक्ष से थोड़े आए हैं, हम कह रहे हैं कि हम कल्कि अवतार है, भगवान विष्णु का जो बचा हुआ था, हम नहीं, हम नहीं है। देखो सिंपल सा लाइन क्या होता है, अंग्रेजी में ऐसे पढ़ाया जाता है, काम खत्म हो चुका है, काम का एविडेंस बाकी है, समझो काम खत्म हो चुका, काम का एविडेंस बाकी है। इसके हम पचास उदाहरण देंगे, क्लियर हो जाएगा। तुम गए मैदान में, देखे तुम्हारा दोस्त जमीन पे बैठा हुआ है और कुत्ते की तरह हाँफ रहा है, जमीन पे बैठा हुआ और हाँफ रहा है और उसकी टी शर्ट भीगी हुई है पसीने से, इसका मतलब वह दौड़ रहा था, ही हैज बीन रनिंग। दौड़, अब तो बैठा हुआ है, दौड़ने का काम खत्म, लेकिन एविडेंस बाकी है, तो क्या कहेंगे? ही हैज बीन रनिंग। काम खत्म, काम का एविडेंस बाकी। आप सड़क पे निकले, पानी ही पानी है, लेकिन धूप निकली हुई है, पेड़ों के पत्तों से पानी टपक रहा है, छतों से पानी टपक रहा है, लेकिन बारिश नहीं हो रही है। इसका मतलब इससे पहले बारिश हो रही थी, इट हैज बीन रेनी। बारिश खत्म, लेकिन बारिश का एविडेंस क्या है, बाकी है। आप गए आप अपने दोस्त के घर पे, देखे कि वो क्या है ना, मैथ बना रहा है बेड पे बैठ करके, चूल्हा वूल्हा बंद है लेकिन प्रेशर कुकर से भाप निकल रही है, इसका मतलब आपके आने के पहले वो खाना बना रहा था, ही हैज बीन कुकिंग। तो ये थोड़ा बहुत समझ में आता है कि अच्छा चलो हाँ ये ठीक है। अब एक फर्क पता चला प्रेजेंट परफेक्ट में और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में। बाकी वो तार है तेरह है का तो कोई लॉजिक ही नहीं है। आप घर पे गए, आपने दरवाजा खटखटाया, आपकी माँ ने दरवाजा खोला और आपकी माँ क्या है ना खाना खा रही थी, ठीक है, अब गया के फिर से खाना खाने लगी, लेकिन आपने क्या देखा कि फर्श चकाचक है और हल्का गीला है, हल्का गीला है। इसका मतलब खाना खाने के पहले आपकी माँ क्या कर रही थी, पोछा लगा रही थी। काम खत्म है लेकिन काम का एविडेंस अपना दिख रहा है कि अच्छा ये काम हो रहा था, तो उसको प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में लिखा। उसके अलावा भी बहुत सारी परिभाषाएं होती हैं, एक ही कंटेक्स्ट में नहीं लिखते, तीन चार चीजों को व्यक्त करने के लिए प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस का प्रयोग करते हैं, बट पहला वाला ये है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना होता है हमें। तो बाइलिंगुअल बुक्स को शन करना होगा, त्यागना होगा, गोड़ लागना होगा कि सर आप रहिए, ट्रांसलेशन तो हमसे पूछेगा नहीं कहीं पे कि छब्बू की छत पे छह दिन से छह छुछुंदर छुछुआ रहे थे। वो तो गांव जाते थे तब ना कि आप पटना में पढ़ता है, आप बताओ इसका ट्रांसलेशन क्या होगा, रमतोरई के अंग्रेजी में क्या कहते हैं, वो तो अब करना है नहीं, वो समय तो बीत चुका है ना, द टाइम हैज पास्ड। तो ये है, तो सोर्स हमारा क्या होना चाहिए, तो हम अंग्रेजी जो पढ़ेंगे ना ग्रामर, हम आपको टोटल आठ बुक्स से पढ़ाएंगे। हम टोटल आठ बुक्स को रेफर करते हैं क्योंकि कोई भी राइटर किसी टॉपिक को परफेक्ट ढंग से लिख दे जरूरी नहीं है, ठीक है। तो टोटल एट बुक्स को हम रेफर करेंगे, उसमें एक नेसफील्ड है, जैसी नेसफील्ड, ठीक है, रेमंड मर्फी, नहीं नहीं हम भी पहली बार ही सुने थे, हर चीज़ का एक पहली बार होता है, ये सब बुजुर्ग राइटर है, मतलब बहुत पुराने। John Eastwood, Michael Swan, Catherine Walter, और तीन टॉपिक अपना हम पढ़ाएंगे, मतलब जो कहीं नहीं वो मेरा है, उसमें एक एक लाइन मेरी है, और वो जो टॉपिक जो हम पढ़ाएंगे ना उस नोट्स पे अपना नाम लिख करके आपको देंगे, वही बारह पन्ने का नोट्स है जो मेरा ऑब्जर्वेशन है, जो हम निकालें कि इस बात को ऐसे लिखा जाना चाहिए। उसके अलावा हर वो नोट्स जो कहीं से कॉपीड है वो हम आपको प्योर उसी फॉर्म में देंगे। रेमंड मर्फी वाला टॉपिक पढ़ाएंगे तो वही पन्ना आपको देंगे कि ये रेमंड मर्फी का लिखा हुआ, मेरा लिखा हुआ नहीं है।
ठीक है, तो ग्रामर आपको हम ऐसा कवर कर देंगे ना कि आपको सारी चीजें आप समझ भी सकेंगे और आप त्रुटि क्या है वो भी आप किसी की बता सकेंगे। एक होता है ना लॉजिक कि क्यों होगा ये आपको पता रहेगा कि ऐसा यहाँ पे क्यों होगा। एक होता है कि भाई पढ़े हैं, ये नहीं होता है, ये होता है, ये ना हम लोग पढ़े एक्सेप्शन होता है, नहीं,
कोई सेंटेंस लिखा रहेगा आपको डिपार्टमेंट नाउन
सब धीरे धीरे हो जाएगा। कारज धीरे होत है काहे होत अधीर, समय पाए तरवर फले के तक सींचो नीर। कितना दिन? सोलह दिन लगने हैं आपको, लेकिन इसकी शुरुआत कैसे करनी है ये हम आपको बताते हैं, ठीक है। तो रीडिंग हम लोग शुरू करते हैं, कल क्या करना है वो बताते हैं, फिर हल्का सा ग्रामर का इंट्रो देंगे और फिर हम लोग क्या है अपने रास्ते बढ़ेंगे। आप हमेशा ध्यान दीजिएगा, टीचर रोज आपको, हम कोई रोज आपको गुरु मंत्र नहीं देंगे, अब हमको छोटी छोटी बातें बताएंगे और वही छोटे काम रोज करने हैं। रोज नया गुरु मंत्र नहीं मिलता है, ठीक है, वो नहीं, गुरु मंत्र एक ही है। चलिए, तो कल का जो अगर हम आपको होमवर्क देते हैं, मान लीजिए हम आपको होमवर्क देते हैं, ठीक है, कि ये होमवर्क है बच्चा आपका, तो पहला काम करेंगे इसको उतार लेंगे कॉपी पे। पीडीएफ रहने के बावजूद कॉपी पे लिखेंगे, क्यों? क्योंकि अगर आप एट एनी गिवन पॉइंट चाहते हैं कि हम अंग्रेजी लिखें तो आपको देख करके तो लिखना आना चाहिए, तभी खुद से लिख पाएंगे। जो व्यक्ति देख करके नहीं लिख सकता क्या वो खुद से लिख लेगा? वो आरा में एक लड़का पकड़ाया था ना, मोबाइल लेकर के गया था परीक्षा केंद्र पे, तो गूगल से आंसर सर्च किया था और गूगल का फोटो वोटो सब उतार दिया था। नहीं गूगल पढ़े कि नहीं पढ़े हो? ये न्यूज दैनिक भास्कर में या दैनिक जागरण में आई थी, बड़ी फेमस हुई थी। उसने है ना वो सर्च किया था तो ये ऐसे बॉक्स वॉक्स बना दिया था, और जो एड वेड था ना अगल बगल में सब उतार दिया था। तुम लोग को मजाक लग रहा है ना, ठीक है। ये जब ये class खत्म करेंगे तो ये न्यूज हम आपको दिखाएंगे, तो देख के तो लिखना आना चाहिए, ठीक। दूसरा स्टेप हम आपको कहते हैं कि भाई आपको इन शब्दों का प्रकार पता होना चाहिए कि है क्या, ठीक है। तो पहले दिन अगर हम बोलेंगे कि आई प्रोनाउन है, तो बोलो सर प्रोनाउन हमने पढ़ा कहाँ है, तो आप लिख लेना कि सर एक फल का नाम है, आप इतना गलत लिख सकते हो, लेकिन खाली नहीं होना चाहिए कॉपी। हाँ नहीं, हिंदी नहीं लिखना, आपको पकड़ पकड़ना है ये है क्या, लेकिन ग्रामर तो पढ़े नहीं तो कुछ भी लिख दो कि आई फल है, हेड सब्जी है, ये बीमारी का नाम है। आप इतना गलत लिख करके ला सकते हो, लेकिन कॉपी खाली नहीं होनी चाहिए। क्योंकि देखो हमारे साथ दिक्कत क्या होती है कि हम कहते हैं जब करेंगे तो सही करेंगे वरना नहीं करेंगे। ये कोई बात है? आप गलत करना शुरू कीजिए, फिर हम आपको बोलते हैं कि पंद्रह दिन में आप है ना तीन से चार गलतियां मात्र होंगी आपकी। कितने दिन में? मात्र पंद्रह दिन में। लेकिन ये तब होगा जब पहले दिन आप सब गलत लिख करके लाओगे, और अगर आप वेट करोगे कि जब सब सही हो जाएगा, जब हम सीख जाएंगे तब हम शुरू करेंगे, तो हिंदी नहीं, प्रकार कि आई आपको क्या लगता है, तो हम बोलेंगे तो आई प्रोनाउन है, आपको नहीं पता तो लिख दो कि फल, आई एक फल है। हम बोलेंगे कि हैड ऑक्सिलरी वर्ब है, तो तुमने तो पढ़ा नहीं है, तो तुम इसको सब्जी लिख देना, कुछ भी लिख देना, जो समझ में आए लिख देना, लेकिन खाली नहीं होना चाहिए कॉपी, ठीक है। और मात्र पंद्रह दिन में आप क्या है ना अस्सी परसेंट से अधिक शब्द पहचानने लगो, ये हम बोल रहे हैं, हम तो सबके सामने बोल रहे हैं, ऑनलाइन बोलिए तो वीडियो रिकॉर्ड कर लेना। मात्र पंद्रह दिन में क्या है ना अस्सी प्रतिशत से अधिक शब्द आपको समझ में आने लगेंगे। वो कैसे हो हम जानते हैं। अरे तुम परेशान क्या लो रहे हो, कैसे हो उससे क्या मतलब है, हो जाएगा। ये ब्रह्म सत्य है, ना बाएं ना दाएं, ठीक। तो कहानी थोड़ी सी हम पढ़ा देते, इंट्रोडक्शन दे देते, कल का होमवर्क देखेंगे, ठीक है। आज हम ग्रामर रेफरेंस नहीं देते, कल से ग्रामर का रेफरेंस देंगे जब आप होमवर्क बना के आएंगे। I had called upon my friend mister Sherlock Holmes. मैं मिलने गया, कॉल अपॉन का मतलब क्या होता है, मिलने जाना। किससे मिलने गए? अपने मित्र से। हमारे मित्र का नाम क्या है? Sherlock Holmes. One day in the autumn of last year. और ये काम मैंने कब किया? एक दिन। अच्छा देखो, रेफरेंस ऑफ टाइम कहीं पे भी यूज कर सकते हैं, पहले है ना। One day in the autumn of last year, तो पिछले साल की बात है। ऑटम महीना होता है, अक्टूबर के अराउंड होता है, पतझड़ का महीना होता है, ठंड के ठीक पहले। नहीं नहीं, वसंत को तो स्प्रिंग कहते हैं बच्चा। अक्टूबर में वसंत कब आता है? पतझड़ के बाद आता है शरद ऋतु। पतझड़ मतलब देखो कि वहां पे बर्फ गिरती है, तो बर्फ से खुद को बचाने के लिए पेड़ पौधे क्या करते हैं, अपने पत्ते गिरा देते हैं। ठंड भर में ठंड झेलते हैं, और जब ठंड चली जाती है तो नए पत्ते उगा लेते हैं वसंत में। तो उस समय की बात है, पिछले साल की बात है। दिन एक दिन हम गए अपने दोस्त से मिलने, and found him in deep conversation with a very stout florid faced elderly gentleman. तो एक बुजुर्ग व्यक्ति से वो बात कर रहे थे। बुजुर्ग व्यक्ति के लिए बहुत सारे एडजेक्टिव्स यूज किए गए हैं, ठीक है। तो मैंने उन्हें पाया, क्या पाया कि वो डीप कन्वर्सेशन यानी गहन बातचीत में लीन है, गहन इतनी बातचीत में उनको ध्यान नहीं कि अगल बगल में क्या हो रहा है। और एक व्यक्ति के साथ, वह व्यक्ति क्या है, एल्डरली, बुजुर्ग है। स्टाउट मतलब, अब स्टाउट का मतलब होता है सीधा, तो सीधा तो नहीं होगा, यहाँ पे क्या होगा कि वो व्यक्ति कमजोर नहीं, कैसा है बच्चा, मजबूत है, शरीर से क्या है, मजबूत है। बुजुर्ग लोग भी तो मजबूत होते हैं कि नहीं होते हैं? सलमान खान बुजुर्ग है, मजबूत है, नहीं यंग तो नहीं ना कहेंगे बच्चों, तो बुजुर्ग हो गए ना आपके। स्टाउट एडजेक्टिव हो गया ऑफ अ पर्सन, ठीक है, मजबूत है, स्ट्रॉन्ग एंड थिक।
मोटा ताजा है, तगड़ा है, तगड़ा है, पहला तो ये हो गया, ठीक है। दूसरा था फ्लोरिड फेस, मतलब हम डिक्शनरी देखना आपको बता रहे हैं कि आप देखिए, हमें पता है लेकिन आप देखिएगा तभी ना कल पढ़ के आइएगा। फ्लोरिड, ठीक है, लाल है उसका चेहरा। अब फूल वाला फ्लोरिड तो हो नहीं सकता, वो भी होता है हैविंग टू मच डेकोरेशन, लेकिन मनुष्य का चेहरा पे डेकोरेशन तो हो नहीं सकता। चेहरा लाल है उसका, चेहरा क्या है, लाल। ये सबको पता चलेगा जब थोड़ा आप खुद से अप्रोच करेंगे कि भाई देख लेते हैं, मास्टर साहब तो कल ही बताएंगे ना, तब तक क्या करें, एक नजर देखनी है। देखो कितना टफ है। Of a person face red, यानी किसी व्यक्ति के चेहरे के लिए जब इसको यूज करेंगे तो उसका मीनिंग क्या होगा, लाल, ठीक है। बुजुर्ग तो है ही वो व्यक्ति। विथ प्रीपोजिशन है, फायरी रेड हेयर, उसके बाल है लाल, और लाल कैसे, आग जैसी जलती है उस तरह का लाल। जैसे हम लोग क्या है बच्चा, हम लोग और लड़कियों में एक फर्क क्या होता है कि हम लोगों को कलर कम पता होते हैं, आपको लोग को बच्चा बहुत रंग पता होंगे। जैसे मेरी माँ एक दिन बोली कि रानी कलर, ये रानी कलर तो पढ़े भी नहीं हम लोग। सुगा पंखी कलर है, सुगा पंखी कलर क्या होता है, ठीक है। तो हम हम लोग का कलर का कॉन्सेप्ट कम है, तो ये लाल है लेकिन सिंपल रेड नहीं, कैसा रेड है, फायरी रेड, वैसे उसके बाल थे। With an apology for my intrusion, मैंने माफी मांगी, किस चीज के लिए माफी मांगी, फॉर माई इंट्रूजन, क्योंकि मैं तो हस्तक्षेप कर रहा हूँ ना, बीच में मैं टोक रहा हूँ, उनके व्यवधान डाल रहा हूँ। तो इंट्रूजन नाउन है, तो जब आप इसकी मीनिंग देखने जाएंगे तो इंट्रूड वर्ब से इंट्रूजन नाउन बनता है। तो हम जब पढ़ाएंगे तो सारा डिटेल देंगे, लेकिन जब घर पे खुद पढ़ोगे, क्योंकि पहले आप घर पे पढ़ेंगे, टूटी फूटी मीनिंग निकालने का प्रयास करेंगे, फिर हम जब बताएंगे, और यही काम जब हम लोग रोज करेंगे, दोहराएंगे बार बार, तो जाके रीडिंग क्या होगी, सुधरेगी। स्कूल में क्या करते थे, खड़े हो जाओ जी, एक पैराग्राफ पढ़े, फिर उसके बाद उच्चारण गलत होता तो सर उच्चारण सुधारते थे, फिर सर उसकी क्या करते थे, मीनिंग बताते थे, जो टफ शब्द होते थे उसकी मीनिंग क्या करते थे, लिखाते थे, यही था ना। तो आप ध्यान देंगे कि आपकी जिंदगी में जो अधिकतर ज्ञान अभी आपके पास उपलब्ध है वो स्कूल वाला ही है, क्योंकि स्कूल का तरीका क्या था, सही था, वही मेथड क्या था, सही था। तो आप जब हमसे पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि आप वापस स्कूल पहुंच चुके हैं, ठीक है, बट वो तरीका बिल्कुल सही है। I was about to withdraw when Holmes pulled me abruptly into the room and closed the door behind me. मैं वहां से जाने ही वाला था जब मेरा दोस्त होम्स मुझे अचानक से खींच करके एक कमरे में ले गया और दरवाजा बंद कर दिया। इसका मतलब कुछ वो बताना चाहता है मुझे, ठीक है। तो क्या बताना चाहता हूँ कल देखेंगे। ये कहानी अच्छी होगी, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि ये अनअब्रिज्ड है। अनअब्रिज्ड कहने का मतलब जो कहानियां होती है ना, कई बार उसकी भाषा को थोड़ा सरल करके दिया जाता है, लेकिन ये मूल कॉपी ही है, तो थोड़ा हम लोगों को दिक्कत होगी, थोड़ा लंबा रहेगा, बट कोई दिक्कत नहीं। क्या वो
ब्लैंक पढ़ते हैं।
तो समझ नहीं आएगा फिर पहुँच देते तब तो उसके माइंड में समझ
वो स्पीड बढ़ेगी बच्चा। देखो क्या होता है, आप में और हमें उम्र का फ़र्क है ना, सिर्फ रीडिंग की उम्र का फ़र्क है। हमने ज़्यादा पढ़ा है, आपने कम पढ़ा है, तो जो काम आप रेगुलर करेंगे ना वो काम क्या हो जाएगा। कभी बीड़ी बनाने वाले को देखे हो गांव में जो नाखून में लगा के रखते लोग, क्या बड़ा तेज है। हलवाई को देखो, वो समोसे जो बनाता है, पानी लगाया, बड़ा तेज है। क्यों? रोज कर रहा है। वैसा कोई नहीं कि ऊपर से कोई कला लेकर। देखो बहुत सारे ऐसे काम होते हैं, बड़ा तेज कर रहा है अगला व्यक्ति। क्यों बड़ा तेज कर रहा है? जैसे देखो हम क्या है ना कि मतलब अभी हमारी वाइफ गई हुई है घर, मायके गई हुई है, तो कई बार क्या है ना कि कपड़े हमसे फोल्ड नहीं होते हैं, तो हम एक आध टी शर्ट ही खरीद लेते हैं कि भाई कुछ दिन में तो आ ही जाएंगी, फिर वो आएंगी तो आयरन करेंगे, फोल्ड कर देंगे। हमसे कपड़े फोल्ड नहीं होते, वो आएंगी पाँच मिनट में सारा घर क्या है ना स्वर्ग जैसा हो जाएगा पाँच मिनट में। लेकिन गालियां हमको पड़ती रहेंगी, ये क्या बर्तन यहाँ रखे हुए, ये यहाँ रखे हुए, उस बीच में, क्योंकि वो रोज करती है तो उनको क्या आइडिया है। हमसे होगा नहीं। हम लोग अगर हम एक काम करने जाए ना तो मतलब तुमको लगेगा भूकंप आ गया घर में, क्योंकि कौन सी चीज कहाँ से उठानी है उसको वापस हम। लेकिन वही तुम लोग देखो, तुम लोग भी जब पटना आए होगे तो तुम लोग से काम नहीं होता, लेकिन अभी तुम्हारे घर पे जाएंगे तो तुम लोग को बहुत सारे काम आते होंगे। तुम्हारा कमरा ढंग का दिखता हो, मेरे रूम में जाओ, मतलब पिग स्टाई मतलब होता है जहाँ जहाँ पे सुअर को रखा जाता है, वो भी साफ होगा मेरे कमरे से। हाँ बदबू नहीं आ रही होगी क्योंकि कोई भी चीज़ सड़ने वाली नहीं है, ठीक है। लेकिन मेरे बेड पे तुमको क्या मिलेगा? लैपटॉप मिलेगा, किताब मिलेगी, घड़ी मिलेगी, पर्स मिलेगा बेड पे, जबकि बगल में अलमीरा है। पिछले हफ्ते के कपड़े मिलेंगे तुमको, कल रात में जो मैंने खाना खाया वो बर्तन भी साइड में, क्योंकि बेड तो अभी भरा है, क्षेत्रफल तो बचा हुआ है ना, पत्नी तो है नहीं, तो उनकी एरिया में हम क्या कर रहे हैं। कैसा था अपने यहाँ पड़ोसी का प्लॉट खाली होता है तो पूरा हम लोग कहाँ फेंकते हैं? उसी प्लॉट में, ठीक है। रजाई है, हीटर है, सब कुछ वहीं पे पड़ा हुआ है, ठीक है। तो रोज करेंगे हम लोग तो एक्सपर्ट। देखो बच्चा, हमारा अनुभव है, अपना अनुभव है, हम आप सभी को गारंटी दे रहे हैं कि आपको मिनिमम पचहत्तर प्रतिशत नंबर आएंगे, भगवान के दया से आप जो परीक्षा दीजिए टेस्ट में यहीं पे पचहत्तर प्रतिशत नंबर आएंगे। ये नहीं कि सिलेबस खत्म होने के बाद मिनिमम पचहत्तर परसेंट आएगा। मिनिमम इसलिए क्योंकि आप में हो सकता है कोई बच्चा बहुत ही ज्यादा कमजोर हो, ठीक है, तो मिनिमम पचहत्तर परसेंट नंबर आएगा, लेकिन वो तब आएगा जब कल इस होमवर्क को टूटा फूटा गलत सलत बना करके आप आएंगे। इसके अलावा दो अतिरिक्त क्लासेस हैं जो आपको करनी चाहिए, ठीक है। हम सभी बच्चों को चाहते हैं कि वो करें, ठीक है। वो दो क्लासेस ऑनलाइन होती है, अगर आप थोड़ा पहले आ जाएंगे तो ऑफलाइन भी कर सकते हैं। हर बैच को हम तीन क्लासेस रीडिंग की कराते हैं। अब देखो हर बैच को तीन तीन क्लासेस अगर हम कराएंगे बच्चा तो डेढ़ दो घंटा तो रीडिंग में ही निकल जाना है, वो तो पॉसिबल है नहीं। तो जितने बैचेस हमारे चल रहे होते हैं हम सबके लिए एक अलग अलग कंटेंट बनाते हैं। जैसे कहानी तुम्हारे लिए शुरू की है तो बाकी बच्चे भी देखेंगे ये, किसी बैच को न्यूज़पेपर पढ़ा रहे हैं तो बाकी बच्चे भी देखेंगे, किसी बैच को मैगजीन पढ़ा रहे हैं तो बाकी बच्चे भी देखेंगे। और कल हो गया अगर हमने एक चौथा बैच दिया तो उसको अलग एक और चीज़ पढ़ाएंगे, ताकि अन्य बच्चों को चार अलग अलग तरह की चीज़ें पढ़ने का क्या है, मौका मिले। ठीक है, तो ये मैगजीन सभी लोगों को ले लेनी है जिनको भी मतलब आगे है कंटिन्यू करना है, तो ये मैगजीन आप ले लेंगे। ठीक है, इसमें भी सेम काम करना है जो होमवर्क बनाना है। अब इसकी भाषा अलग है, इसके शब्द अलग है, इसके शब्द क्या है, अलग है। तो इसमें क्या है ना कि पिछले साल की जो सौ महत्वपूर्ण घटनाएं थी ये उनका विवरण है। ये मैगजीन आती है the Hindu in school, school के बच्चों के लिए आती है, ठीक है, स्कूल्स में चलती है। तो इसमें कल हम लोग पढ़ेंगे घटनाक्रम नंबर बता देते हैं, जो लोग भी कल बना के आना चाहे बना के आ सकते हैं, बाकी लोग दो तीन दिन वेट कर सकते हैं। कल हम लोग पढ़ेंगे छब्बीस और सत्ताईस, उसमें मेंशन है, सब पे नंबर लिखा होगा, खबर नंबर छब्बीस और खबर नंबर सत्ताईस, दो पढ़ा रहे हैं इसमें क्योंकि सौ है, दो दो नहीं पढ़ाएंगे तो ये साल भर यही चलेगा। ठीक है, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों होता है। अगर आप आठ बजे आ जाएंगे तो यहीं पे पढ़ लेंगे, ऑनलाइन भी पढ़ सकते हैं, शाम में भी पढ़ सकते हैं, रीडिंग है। इसमें हम सारे ही शब्दों के अर्थ बताते हैं, तो कुछ भी अलग से पूछने की आपको आवश्यकता नहीं लगेगी। हाँ, मैगजीन आठ बजे स्टार्ट करते हैं, कल से साढ़े आठ तक आप लोग आ जाओगे बच्चा। ठीक है, अब यहाँ पे ध्यान देने की बात क्या है कि हम जब हर शब्द की मीनिंग, जैसे हमने बताया ना इसमें देखो कि हर शब्द की इंक्लूजन की मीनिंग हमने बताई, तो जब आपको आज हम होमवर्क देते हैं, होमवर्क मार्क करा देते हैं, ठीक है, थोड़ा ज़्यादा देंगे, मतलब ज़्यादा नहीं, यहाँ तक, सॉरी, ठीक है। तो जब आप इसको पढ़िएगा तो आप नोटिस कीजिएगा कि ये शब्द थोड़ा टेढ़ा लग रहा है, ये भी थोड़ा सा टेढ़ा लग रहा है, आपको और भी लग सकते हैं, लेकिन मुझे तो लग रहा है कि आपको काम आना चाहिए। ये ये क्वेश्चनिंग भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बॉब, ठीक है। तो अगर आप चाहें तो इन शब्दों को लिख सकते हैं कि सर तो पढ़े हुए करेंगे, शब्द को लिख लेते हैं, सर जब बताएंगे तो तुरंत उसका मीनिंग बगल में हम क्या करेंगे, लिख लेंगे। क्योंकि हम वोकैब का मटेरियल नहीं देते, हम रोज आपको है ना सौ दो सौ शब्द रोज पढ़ाएंगे, इतना शब्द कोई टीचर नहीं पढ़ाता है, ठीक है। और हमारा ये मानना है कि भाई लाइफ में क्या होता है ना, life is like ice cream. वो आज हम है ना सबसे बात करेंगे, शुभम तुमसे भी बात करेंगे और प्रभात दोनों से बात कर लेंगे, तुम्हारी प्रॉब्लम दूर कर देंगे। लाइफ आइसक्रीम की तरह होती है, ठीक है। तो आइसक्रीम का मतलब आइसक्रीम खाते हो कि नहीं खाते? तो आइसक्रीम हम लोग दो ढंग से खाते हैं। शुरू में एंजॉय करते हैं, एक समय आता है जब हमारे चाटने और आइसक्रीम के पिघलने की दर में अंतर शुरू हो जाता है, यानी चाट रहे हैं धीरे धीरे और पिघल रहा है तेजी से। तो फिर हम लोग क्या करते हैं ना, आइसक्रीम को चाटने की जगह काटना शुरू कर देते हैं। जब आप काट करके मुंह में डाल लेते हैं तो आइसक्रीम क्या होती है ना, कष्ट देना शुरू करती है, दर्द करता है, तो कभी उसको दाएं खिसकाते हैं, कभी बाएं खिसकाते हैं, लेकिन अपने मन में है कि भाई अब बीस रुपया का खरीदे, बर्बाद तो नहीं होने देंगे।
एक बूंद इसकी जमीन पे गिरने, लेकिन वही छोटा बच्चा को देखिए, वो खाता है तो उसके हाथ पे लग रहा है, देह पे गिर रहा है, लेकिन वो आराम से उसी दर से खाता है। तो वर्ड मीनिंग है तो ऐसा नहीं कि इसमें कुछ वेस्ट हो रहा है। अगर आप सारा ही चाहेंगे कि सारा ही चाट जाए तो आपको क्या होगा, कष्ट। प्रतिदिन 300 शब्द लिखने होंगे ना। अगर हम तीन मटेरियल पर आएंगे, इसमें अगर अधिकतर शब्द आपको दिक्कत है, इधर से लिखोगे, इधर से लिखोगे, एडिटोरियल से लिखोगे, तो 300 शब्द अगर प्रतिदिन आप लिखना शुरू करते हो तो हफ्ते में हो जाने हैं 1500, एक, एक महीने में 6000, तो फिर तो आपकी वही हालत हो जाएगी जो आइसक्रीम मुंह में काट के रख लेता आदमी। कुछ मिस होगा, कोई दिक्कत नहीं है। धीरे धीरे जब हमारी मैनेज करने की क्षमता बढ़ेगी तो कुछ शब्द सुन के याद हो जाएंगे, कुछ को लिख लिया करेंगे, ठीक है। उसको बॉदर नहीं करना है। हम लोग कचरा बहुत इकट्ठा करते हैं। क्लास में लेट से पहुंचे तो बोर्ड का फोटो खींच लिए, किसी दिन एब्सेंट हो गए तो दोस्त के कॉपी का फोटो खींच लिए, Facebook पे कोई कोटेशन अच्छा लिए स्क्रीनशॉट ले लिए। कभी जिंदगी में यूज किए उन सभी चीजों को दोबारा? कभी पड़ा रहता है, वो नहीं यूज होता है। तो आप आराम से पढ़िए, लाइफ पढ़िए, रोज हम बताएंगे। हाँ, अगर आपके पास समय है, if time permits, तो लिख लीजिए, कोई इशू नहीं है, लिखने से भी याद होता है, ठीक है। तो पहला काम क्या करेंगे, we all need to have a dictionary. सबके पास डिक्शनरी होनी चाहिए, चाहिए ना, ठीक है। तो आप सभी क्या करेंगे ना कि ऑफिस के नंबर पे हमें मैसेज करेंगे, ध्यान दीजिएगा, जो भी बातचीत करेंगे वो व्हाट्सएप पे नहीं, हम लोग Telegram पे करेंगे, ठीक है, क्योंकि व्हाट्सएप पे प्राइवेसी है नहीं। Telegram पे क्या है कि अगर आप चाहे तो आपका नंबर भी किसी को ना दिखे, आपकी फोटो भी किसी को ना दिखे, हमको किसी को नहीं दिखेगी। आप ऐसे ही बिना नंबर के भी आप चाहे तो Telegram यूज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे अगर आपको हमको संदेश भेजना होगा तो आप क्या करेंगे, आप बस ऐसे ही संदेश हमें Telegram पे भेजिएगा और हम आप सभी को क्या है ना एक समूह में जोड़ देंगे। ऑलमोस्ट सभी लोग तो क्लास करेंगे ही, ठीक है। कुछ लोग हैं जो भाई डेमो के बाद नहीं करेंगे, वो फिर पाँच छः महीने बाद आकर के करेंगे या फिर रीडिंग ऐसे भी कर सकते हैं। तो आप इस आईडी को सर्च कीजिएगा, कहाँ पे सर्च कीजिएगा, हाँ Telegram पे, ऊपर में सर्च करने का ऑप्शन होता है, ये मेरी आईडी है। और आप हाई भेजिएगा, नाम भेजिएगा और बैच का टाइमिंग भेजिएगा, ठीक है। हम आपको एक ग्रुप में ऐड कर देंगे। उस ग्रुप में आपको ऐड करने के बाद हम उसमें पहले तो एक डिक्शनरी डाल देंगे, इस कहानी का पीडीएफ डाल देंगे, ठीक है। ये चाहिए ना, ये कहानी तो चाहिए आपको। इस कहानी का हम दो पीडीएफ डालेंगे। कितना पीडीएफ डालेंगे समझ लीजिए सभी लोग, दो पीडीएफ डालेंगे। एक पीडीएफ डालेंगे कम पन्नों का, उसको हम इस तरह से अरेंज कर देंगे कि अगर वो छापते हो, छपवाते हो बाहर में, तो कम पन्ने में प्रिंट आउट निकल जाएगा। और दूसरा पीडीएफ छापे जो देंगे वो देंगे बड़ा पन्ने का, ठीक है। उसमें क्या है कि अक्षर मोटे मोटे होंगे, तो अगर आप सिर्फ मोबाइल पे ही देखना चाहते हो तो भी आपका काम चल जाएगा। तो उसमें हम लिख देंगे कि ये प्रिंटेबल है, कि अगर छपवाना है तो ये छपवा लो, दो तीन पन्ने चार पन्ने में छप जाएगा। और एक देंगे मोबाइल डिवाइसेस के लिए, उसका हम अक्षर बड़ा कर देंगे, ताकि अगर आप मोबाइल पे भी चाहो, कुछ लोग होता है नहीं कितना पीडीएफ लें सर, तो मोबाइल पे तो वो भी दिखेगा, तो हम उसमें मेंशन कर देंगे।
हम बोलेंगे प्रिंट आउट निकाल ही लोगे, लेकिन अगर नहीं निकालते हो तो भी काम हो जाएगा। तो इसका ध्यान रखना है मन में कि दो रहेगा। इस पर आप हमें मैसेज भेज देंगे, कर लीजिएगा सभी लोग, ठीक है। नाम और बैच का टाइमिंग दे दोगे तो भी हो जाएगी सर, ये वाला बैच है, हम ऐड कर लेंगे। और हमेशा ध्यान दीजिएगा कि जो हम है ना, क्योंकि कंटेंट हम आपको अधिकतर ऑनलाइन नहीं तो आपको थोड़ा टेक्नोलॉजी के प्रति फ्रेंडली होना पड़ेगा, क्योंकि परीक्षाएं ऑनलाइन होती है। अब बहुत बार बच्चे सर मोबाइल पे नहीं होता, कागज़ दे, नहीं ऐसा नहीं संभव है, क्योंकि हम मटेरियल हमेशा चेंज करते हैं, हर बैच में चेंज करते हैं, तो फिर हम कितना प्रिंट आउट आपको देंगे, ठीक है। तो और यूज़ करना आना चाहिए, जैसे टेस्ट भी हम जो लेंगे वो भी ऑनलाइन ही लेंगे आपका, परीक्षा भी ऑनलाइन ही होगी ना, तो टेस्ट ऑनलाइन ही देंगे हम आपको, तो इसका ध्यान आप सभी को रखना है। नहीं नहीं नहीं, डाउट जोन नहीं, ये मेरी पर्सनल आईडी है। डाउट जोन तो पब्लिक फोरम है बच्चा, वो सभी के लिए, भारत के सभी बच्चों के लिए, उसमें हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ सभी जगह के बच्चे हैं। ये आप हमें सिर्फ पर्सनल मैसेज कीजिए इस पर, हम आपको बता दें। नहीं नहीं, देखिए हम आपको जब, आप में से कितने लोग इंक्वायरी में आए थे तो आपको बताया गया होगा ना कि अभी एक घंटे की class होगी, फिर एक समय बाद डेढ़ घंटे की हो जाएगी। जब वो डेढ़ घंटे की होगी तो आधा घंटा तो शिफ्ट होता है, या तो नीचे या फिर ऊपर, तो आपको हम नीचे की तरफ शिफ्ट कर रहे हैं साढ़े आठ में, ठीक है, क्योंकि जब गर्मी आ जाएगी ना तो ग्यारह बजे घर लौटने में थोड़ा कष्ट होगा, ठीक। हाँ जी बच्चा सभी थोड़े बगल में रहते हैं, कुछ लोग दूर भी रहते होंगे, कर लीजिएगा इतना ना, ठीक है। और देखिए बच्चा ये सारा गारंटी बैच है, गारंटी कहने का मतलब है सौ दिन में अंग्रेजी सुधरेगी तो सुधरेगी। और हम आपसे कुछ एक्सपेक्ट भी नहीं करते हैं, एक्सपेक्ट नहीं करने का मतलब समझे, हम आपसे यह भी आशा नहीं करते कि वोकैब होता है ना, बहुत सारे टीचर की वोकैब नहीं सुनाएंगे तो बाहर से भगा देता है, नहीं, आप वोकैब रटिए ना रटिए कोई दिक्कत नहीं है। हम आपसे क्या एक्सपेक्ट करते हैं, देखिए आप एब्सेंट मत होइए, नेवर बी एब्सेंट, ये हमारी पहली रिक्वायरमेंट है। बता देते हैं कि हम आपसे क्या क्या आशा करते हैं, आप एब्सेंट मत होइए। अगर एब्सेंट होते हैं तो हम सैटरडे संडे हमेशा ऑफ रखते हैं। ऐसे महाशिवरात्रि है, हम तो बोले थे थोड़ा हम जाएंगे भगवान के दर्शन, तो छुट्टी दे रहे हैं हम आपको, आज अनाउंस कर देंगे कि छुट्टी रहेगी। और संभावना है कि हम 19 को लौट आएंगे, लेकिन अगर 19 को नहीं लौट पाए क्योंकि ट्रेन से लौटेंगे, 20 को अगर लौटते हैं लेट से तो फिर class 21 से होगी, ठीक है। महाशिवरात्रि की छुट्टी है, एब्सेंट नहीं होना है। अगर एब्सेंट होते हैं तो सारी क्लासेस का आपको ऑनलाइन मिलता है बैकअप। हमेशा ध्यान दीजिएगा, हम कभी भी ग्रामर आपको 10 मिनट से 15 मिनट, इससे अधिक ग्रामर नहीं चलता है कभी भी, कभी भी इससे अधिक का थ्योरी नहीं देंगे हम। तो अगर आपका हफ्ते भर भी class छोटा है बच्चा, तो आप चाहे तो सैटरडे और संडे दो दिन में कवर कर सकते हैं, ठीक है। इससे क्या होता है ना कि देखो हर जगह जब जाओगे ना तो टीचर बोलता है इस कोर्स की वैलिडिटी दो साल है, बोलते हैं दो साल का रेंट कौन देगा, तो हमारे कोर्स की वैलिडिटी तो जीवन भर है, बट हम आपसे आशा करते हैं कि आप सौ दिन में ही पढ़ो।
तो अंडरस्टैंडिंग अच्छा होना चाहिए क्वेश्चन यही सब।
कुछ नहीं, हम आपको कह रहे हैं, हम आपसे क्या क्या चाहते हैं और आपको क्या क्या मिलेगा। ठीक है, देखो वोकैब लोग बोलते हैं सुबह दोपहर शाम। अब आप सोच करके देखो, आज भी हमने आपको कुछ शब्दों की मीनिंग बताई, बट हमने आपको कहा कि इसको याद कर लो या लिख लो, क्योंकि वो नेचुरल प्रोसेस नहीं है। नेचुरल प्रोसेस क्या है कि आपको रीडिंग की आदत लग जाए और डिक्शनरी यूज करना हम आपको सिखाते हैं। तो जब तीन महीने बाद तुम है ना सुबह उठ करके अखबार पढ़ोगे ना, लाइजन, अच्छा लाइजन का मतलब होता है दो के बीच में मीडिएट करना, ठीक है। ये आदत जब लग जाएगी तो धीरे शब्द कैसे, मुझे कैसे याद है, प्रयोग करके, तो वोकैब आपका इंप्रूव होगा। देखो सबसे अधिक टीचर कोई रीडिंग कराता ही नहीं है, भारत में ही नहीं कराता है, पटना बिहार छोड़ दो, भारत में ही कराता है, कराता भी तो टोकन के नाम पे। और हमारा मेजर फोकस ही क्या है, सोच के देखो, रीडिंग पे ही है। नहीं रीडिंग करो, क्योंकि रीडिंग सुधरने में सबसे अधिक टाइम लगेगा, सबसे अधिक फोकस होने के बावजूद भी उसमें सबसे अधिक टाइम लगेगा, बट वो सुधरता है। ग्रामर ही गड़बड़ है बच्चा, फिर आप समझ, आप सभी का ग्रामर ही खराब है, मेरा भी ग्रामर ही खराब था। हम लोग ग्रामर ही गलत पढ़ते हैं, हम लोग ग्रामर ही क्या पढ़ते हैं, गलत पढ़ते हैं। नहीं नहीं वो नहीं, ती ता है ती नहीं, हम बताते हैं। अच्छा चलो एक छोटा सा प्रश्न है, पूछते हैं आपसे, और टाइम एंड टेंस में क्या फर्क है? ये टीचर पढ़ाते हैं, जबकि पढ़ाने का कोई लॉजिक है नहीं, लेकिन पढ़ाते हैं ना। कोई बता सकता है इसके पर पढ़ा हुआ तो पढ़ा हुआ बच्चा तो what is difference in time and tense? Teacher बताते हैं ना इसको रोक करके, बताओ टाइम एंड टेंस में क्या फर्क है? <coughs> हम बता देंगे, क्लियर हो जाए। बताओ पहले तुम लोग अपनी तरफ से समझ लो, हम दो लाइन में बता देंगे, क्लियर हो जाए। बताइए टाइम एंड टेंस में क्या फर्क है? बोल बच्चा तू ही बोल, कोई दिक्कत नहीं, कोई इशू नहीं। नहीं बेसिक तो जैसे हमें तो पता होना चाहिए ना कि है क्या शब्द है ना, अंग्रेजी का तो शब्द है ना, क्या होता है टाइम एंड टेंस? ग्रामर खुद से पढ़ी हुआ किसी टीचर से आपने पढ़ा है बच्चा, या स्कूल? स्कूल। अच्छा टेंस क्या होता है, टेंस बताओ, टेंस पढ़े हुए ना, टेंस क्या होता है?
जो सब बीत गया जो आने वाला।
अच्छा ठीक है, हम एक लाइन में बता दें। फिजिक्स पढ़े हो? फिजिक्स, फिजिक्स में पढ़े हो ना? M K S, F P S, C G S, S I system, ठीक है। तो हम लोग इसमें पढ़ते हैं कि भाई आ, कुछ स्केलर कुछ वेक्टर क्वांटिटीज के अंतर्राष्ट्रीय मानक पढ़ते हैं कि उसको मापते कैसे हैं। तो समय के मापने की जो इकाइयां हैं अंग्रेजी भाषा की, उसको क्या कहेंगे? टाइम। तो समय को मापना कहाँ से शुरू करते हैं? सेकंड। ये अंग्रेजी भाषा का शब्द है ना, ये मिनट, घंटा, दिन, मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे, थर्सडे, हफ्ता, महीना, जनवरी, फरवरी, ये सारे क्या है? टेंस क्या है? नहीं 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 नहीं, वर्ब का रूप। टेंस क्या है? वर्ब का रूप है, वर्ब का रूप है, एकदम ध्यान रखिएगा। इसलिए वर्ब के पहले रूप को प्रेजेंट, वर्ब के दूसरे रूप को पास्ट, वर्ब के तीसरे रूप को पास्ट पार्टिसिपल कहते हैं ना। टेंस क्या है? वर्ब का रूप है जो हमें यह बताता है कि कोई भी काम कब हुआ और कितना हुआ। टेंस हमें दो जानकारी देगा कि कोई भी काम कब हुआ और कितना हुआ। इसलिए देखो कि टेंस के नाम में कम से कम दो हिस्से होते हैं, प्रेजेंट सिंपल, प्रेजेंट कंटिन्यूअस। तो एक बता रहा है कब हुआ, दूसरा बता रहा है कितना हुआ। खुद से बता दे अच्छी बात, वर्ब अगर खुद से बता दे कि कोई भी काम कब हुआ और कितना हुआ अच्छी बात, और अगर खुद से नहीं बता पाता तो मदद लेता है। क्या लेता है? किसकी मदद लेता है? हेल्पिंग वर्ब। ठीक, जैसे वर्ब का चौथा रूप कंटिन्यूअस, लेकिन प्रेजेंट या पास्ट नहीं पता चला, इज लगा दे तो पता चलेगा प्रेजेंट, मदद लेता है। तो कोई अगर आपसे पूछेगा टेंस क्या है तो आप क्या बोलेंगे? वर्ब का रूप होता है जो हमें यह बताता है कि कोई भी काम कब हुआ और कितना हुआ। अगर वर्ब खुद से बता दे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर खुद से नहीं बता पाता तो मदद लेता है। किसकी मदद लेता है? हेल्पिंग वर्ब। लोग सर तो आपकी परिभाषा सही है, हमको कैसे पता? तो मेरा दिमाग में सीधा सा कॉन्सेप्ट था बच्चा कि टाइम अंग्रेजी का शब्द है ना, डिक्शनरी में मीनिंग होता है ना ओकर। टेंस अंग्रेजी भाषा का शब्द है, उसकी डिक्शनरी में मीनिंग होगी ना, मीनिंग देख लेते हैं क्या कहता है, तो मीनिंग यही कहता था। तो फिर हम क्या हो गए, हम श्योर हो गए चलो ठीक है भाई, ऑक्सफोर्ड वाला बोल रहा है तो गलत थोड़े बोल रहा होगा। क्या है? Any of the forms of a verb that may be used to show the time of the action, कब हुआ, and state expressed by the verb, और कितना हुआ। इसमें हम अपना जोड़ दिए कि भाई खुद से बता दिया तो ठीक, नहीं तो मदद लेगा किसकी? हेल्पिंग वर्ब की, इसलिए उसको हेल्पिंग वर्ब कहते तो मदद कर रहा है। क्या मदद कर रहा है? टेंस बताने में मदद कर रहा है कि कोई काम कब हुआ क्या। ठीक है, तो तो ग्रामर ही सही करना है। रीडिंग तो बोनस है, रीडिंग ऑब्वियस बात है कि भाई अगर हम <laughs> यूज कर ले मतलब गोलियां, शत्रु को मारते किससे हैं? बंदूक से या गोली से? गोली से। बंदूक तो चाहिए ना। तो ऑब्वियस है हमारे पास शब्द गोलियां हो गई, जितनी ज्यादा गोलियां उतने अधिक शत्रु मार सकते हैं, लेकिन लगेगी कहाँ पे ये कौन बताएगा? ग्रामर हमें इनको यूज कहाँ पे करना है। ये तो पता चला कि भाई बंदूक के ऊपर में गोली बांध करके बंदूक के साथ फेंक दी। पता होना चाहिए to where to put those words, इन शब्दों को लगाना कहाँ पे। ठीक है, चलिए हम कहाँ आते हैं, आपकी जिम्मेदारी बताएंगे ना भाई, वो पढ़ते हैं ना मौलिक कर्तव्य और मौलिक अधिकार, तो आपके अधिकार और आपके कर्तव्य बता दें तो आपका पहला कर्तव्य क्या है कि आपको एब्सेंट नहीं करना है बच्चा, आपको क्या नहीं करना है, एब्सेंट नहीं कर सकते, अगर करते हैं तो ऑनलाइन क्लास करनी है। दूसरा, होमवर्क बना के लाना है, गलत हो या सही हो, अब एक बात हमेशा समझिएगा, अब फ्री नहीं है बच्चा, पेड है, और वो डिक्शनरी फ्री रहेगी, डिक्शनरी इत्यादि सबको दे देंगे। होमवर्क आपको करके लाना गलत या सही, हमेशा ध्यान देगा। जैसे अगर कोई बोले अगर हम फारसी की परीक्षा दें तो दे सकते कि नहीं दे सकते? फेल करेंगे, दे तो सकते ही हैं, तो हमेशा ये ध्यान रखना है। बनेगा कैसे नहीं, गलत बनेगा, ये ना रिक्त स्थान की पूर्ति है, नहीं पता है, एक दो तीन चार कुछ भी तो लिख के आ सकते हैं। तो आप होमवर्क बना के लाना होगा, आपकी कॉपी में होमवर्क होना चाहिए, ठीक है। और होमवर्क उतार के बनाते हैं हम लोग, ठीक है। ये मतलब अगर कभी बोले कि नहीं बना तो ये होगा ही नहीं, गलत बनेगा, नहीं बनेगा हमारी class में नहीं, गलत बना के लाना है, गलत बना लीजिए। ये यही दो रिक्वायरमेंट है, ये आपके क्या हो गए कर्तव्य, ये आपको करना है। अधिकार कि सर आप, हम भी तो, हमारी भी तो कोई जिम्मेदारी बनती है। हाँ फीस भूल गए, फी देनी है, फी भी आपके कर्तव्य में ही आता है कि आपको फी दे देनी है, ठीक है। अब हमारी जिम्मेदारी में कि आपको मिनिमम इतने नंबर आएंगे, मिनिमम किसी भी परीक्षा में, बैंक ssc से मतलब नहीं है हमको, पीटी और मेंस से मतलब नहीं है, मिनिमम, ठीक है, इतने नंबर आने हैं, ठीक है। साठ से पचहत्तर पहले बोलते थे, लेकिन अब क्या है ना कि हम लोग इतनी मेहनत अब करवा रहे हैं कि बच्चों को आ जाता है उतना नंबर। वो तो हमारा मतलब जो पहला सेट आपको बनवाएंगे ना तीस दिन के बाद, उसमें पाँच छः नंबर कम से कम आएगा तीस में, जीरो किसी को नहीं आएगा जब हम पहला सेट। और ये भी हम लोग क्या है ना टेक्स्ट बुक से नहीं बनाएंगे, वो टेक्स्ट बुक थोड़ा आसान रहता है, हम लोग बनाएंगे ओली बोर्ड से। ओली बोर्ड के क्वेश्चन टेढ़े होते हैं, टेढ़े मतलब अच्छे खासे टेढ़े होते हैं, इतने टेढ़े क्वेश्चन होते हैं कि कई बार बच्चों को टीचर बोलते हैं इतना पूछेगा परीक्षा में, ऐसे थोड़ी पूछता है। तो ऊपर का बनाएंगे तो नीचे का क्या है अपना बनेगा ही बनेगा, ठीक है। अब आपको हम एक बात बोल रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। सबसे अधिक मेहनत हम लोग रीडिंग पे करेंगे और सबसे खराब स्थिति आपकी रीडिंग की रहेगी। सुन रहे हैं कि नहीं सुन रहे? नंबर आपको फिर भी पचहत्तर प्रतिशत आएगा। सबसे अधिक मेहनत हम लोग रीडिंग पे करेंगे, सबसे बुरी स्थिति आपकी किसकी रहेगी? रीडिंग की, क्योंकि रीडिंग आपके ऊपर निर्भर करता है, हम ये जबरदस्ती नहीं कर सकते। प्रैक्टिस तो हम करा देंगे, लिख के लाए हम देख लिए, रोज लिखेगा तो कुछ चीजें तो सुधर जाएंगी, लेकिन आपको खुद से पढ़ना था, आपने खुद से न पढ़ा, आप वेट करेंगे सर जब बताएंगे तो सुन लेंगे। कुछ बच्चे इतना भी कर सकते हैं, कुछ बच्चे होंगे कि पूरा फॉलो करेंगे, नहीं पहले पढ़ेंगे चाहे जो समझ में आए, गलत हो सही हो, और उसके बाद सुनेंगे, उनकी स्थिति थोड़ी बेहतर होगी। कुछ बच्चे जो होंगे कि शब्द की मीनिंग भी डिक्शनरी में देखेंगे और हम जब बताएंगे तो नोट भी करेंगे, उनकी स्थिति और बेहतर होगी। तो हम आज ही आपको धमका दे रहे हैं कि हम सबसे अधिक रीडिंग कराते हैं, इतनी रीडिंग कोई नहीं कराता है। इसके बावजूद भी आपकी रीडिंग सुधारने में सबसे अधिक टाइम लगेगा, क्योंकि रीडिंग में लगता है टाइम।
इसलिए जब आप किसी भी दुकान में जाएंगे किताब खरीदने अंग्रेजी की, कहानियों की, तो उम्र के हिसाब से सजाई हुई रहती है पाँच से छः वर्ष के बच्चों के लिए, या अमेज़न पे खरीदो किताब, उस पर दिया रहेगा, यानी उस उम्र के बच्चों के लिए वो किताब है। तो हमारी जिन बच्चों ने स्कूल में पढ़ा, रीडिंग स्कूल तक की किताबें उनको समझ में आई, उनको थोड़ा आसानी होगी। लेकिन अगर आपको छोटे बच्चों की भी किताबें समझ में नहीं आती हैं तो आपके लिए तो थोड़ी दिल्ली क्या है, दूर है। इसी कारण से हम रीडिंग की सारी क्लासेस हमेशा ओपन रखते हैं, ताकि जब आपका बैच खत्म हो जाए, नंबर आ रहे हैं, लेकिन अगर आप रीडिंग इंप्रूव करना चाहें तो मटेरियल तो फ्री में दे ही रहे हैं हम, क्लास ऑनलाइन चल ही रहा है, करते रहेंगे तो रीडिंग आपकी, क्योंकि रीडिंग में लगता है टाइम। मेरी रीडिंग अच्छी क्यों? क्योंकि एज है, दो साल बाद मेरी अंग्रेजी जो होगी आज से भी बेहतर होगी, क्योंकि हम तो पढ़ना बंद नहीं कर रहे हैं, हम तो कुछ ना कुछ पढ़ते रहेंगे, फिल्में देखेंगे, कहानियाँ पढ़ेंगे, गाने सुनेंगे, तो कुछ ना कुछ शब्द वब्द दिमाग में क्या है चलता रहेगा, नहीं तो कम से कम रिवाइज होता रहेगा। तो ये हमारी तरफ से है, ठीक है, ये गारंटी है कि इतने नंबर आपको आएंगे। हाँ, थोड़ा हम नीरस टीचर है, मतलब हो सकता है कि आपको मेरी क्लास में बड़ा मन ना लगे, चुटकुले शेरो शायरी होता है ना, टीचर ना मोटिवेट करता है, अगर मेरी उड़ान देखनी है तो आसमान से कह दे और ऊंचा हो जाए, वो सब नहीं हो पाएगा। मोटिवेशन मेरे पास अपना रिजल्ट और मेरे बच्चों के रिजल्ट, यही है ना। निकालो भारत का कोई टीचर निकालो, पटना बिहार छोड़, जो ऑब्वियस बात हम तो आईएएस की तैयारी कर नहीं रहे, जो हम बोले वो आईएएस है, आईएएस टॉप किया है, जितनी क्वालिफिकेशन मेरी इतनी हो, नहीं होगा, ठीक है। और आपकी जो स्थिति है पंद्रह दिन बाद देखना, तुम खुद बोलोगे नहीं सर, क्योंकि आप में से बहुत सारे बच्चे किसी न किसी से इन्फ्लुएंस होके आए होंगे, कुछ मेरा बोर्ड देख करके आए होंगे, कुछ बच्चे तो ये भी वो होता है ना, कर हर मैदान फतेह गाना बजता है, उससे भी इंप्रेस होकर के आ जाते हैं कि सर के गाड़ी में बज, बज रहा था। तो कल मिले, होमवर्क नोट नहीं किया आपने ना, फिर से नोट कर लीजिए, पीडीएफ हम आपको दे देंगे। कल से साढ़े आठ बजे आ जाएगा, और कल से हमारा टाइम भी चलेगा। हमने आपको दिया है इनसर्कल्ड आईज तक, ये होमवर्क है, तो आप ये लिख लीजिए यू कुड और एनसर्कल्ड आईज, तो जब पीडीएफ मिलेगा तो आपको दिख जाएगा। ठीक है, छुट्टी करते हैं बच्चा। और मैसेज भेज दोगे डिक्शनरी इत्यादि, लेकिन ये नहीं कि कल ही यूज करना है, इसमें हड़बड़ाना नहीं है। तीन चार दिन बाद भी अगर आप वर्ड मीनिंग नोट करना शुरू करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हाँ, पहले दिन से शुरू कर दोगे तो दूसरों से एक कदम क्या रहोगे, आगे रहोगे। हाँ, साढ़े आठ से दस, ठीक है, वो देंगे पीडीएफ, अपने आप समझ में आ जाएगा कि हाँ यहाँ से शुरू यहाँ से खत्म, उतार के कल आ जाना। हाँ हाँ, जो मटेरियल एक बार जब दो चार दिन क्लास करो तो सब कुछ स्ट्रीम लाइन हो जाएगा, फिर आपको जैसे छुट्टी है तो उसका भी नोटिस मिल जाएगा, ठीक है। चलिए बच्चा क्लास खत्म किया जाए, हमें भी भूख लग गई है, आपको भी भूख लग गई होगी।